हम लोग आट क्या देख रहे हैं सारे जो इंपोर्टन इपोर्टन टॉपिक हैं जिकसे कोच्छन पूछे जाते हैं और लोगों से कॉषिन अफसेवलत हैं नोग उन टॉपिक को देख रहे हैं ठीक है बहुत सारे टॉपिक हो गाई हैं हमारे प्लेटर हो गए हैं और टॉपिक looks वा ले वाय। हमारा क्या है DC shunt motor का speed control ठीक है यानि हम क्या देखेंगा तो DC shunt motor होता है DC shunt motor का speed control ठीक है DC Shunt motor का speed control हम लोग देखने वाले हैं ठीक है यह DC Center Motor को कैसे चाहिए तो speed को control कर सकते हैं speed control का मतलब यही कि कम speed चाहिए तो कम speed पर काम करें और ज्यादा speed चाहिए तो ज्यादे speed पर काम करें ठीक है तो यह कुछ चीजों को देखेंगे तो सेशन को पभूत को लाइक कर देना सेर कर देना और चैनल पर पहले बार होगे तो सब्सक्राइब जर्ब कर देना ठीक है चलो अगर इसके प्रकार की बात कहें तो डिसी संट मोटर को कंट्रूल करने के कई प्रकार जूनमेत हैं यानि डिसी स देशन मोटर को मोटर को नीम्न तीन परकार से कंट्रूल कर सकते हैं कंट्रूल कर सकते हैं ठीक है है यह नि तीन परकार से हम चाहिए तो control कर सकते हैं ठीक है speed mode DC sent water के speed को उसमें से पहला क्या है उसको देखेंगे दूसरा क्या है उसको देखेंगे और तीसरा क्या है उसको देखेंगे पहला हमारा होता है कि आर्मेचर कंट्रूर मैथोड़को ठीक है पहला कि रेखेंगे मैच देखेंगे दूसरा को फिल्ड कंट्रूर मैथोड के अ या जैसरी क्या करते हैं हम लोग फ्लक्स कंट्रूर मेथड भी कहते हैं फ्लक्स कंट्रूर मेथड भी कहते हैं और तीसरा जो है उसके हम लोग बोलते हैं वाड लियोनार्ड मेथड कहते हैं यह तीन प्रकार के हम लोग पढ़ते हैं ठीक है मेली तिन प्रकार होते हैं डिसी सीरीज मोटर में चार प्रकार होते हैं जो किसी और से समय में चौथा प्रकार हम लोग देखेंगे ठीक है अभी तीसरा प्रकार देख रहे हैं तीसरा प्रकार क्या क्या है तो control method इसमें हमारे क्या-क्या होते हैं इसका प्रयोग क्यूं करते हैं स्पीड बढ़ाने के घटाने के लिए तो सब इसका प्रयोग होता है जो हमारी rated speed है या फिर जिसको base speed कहते हैं जो मानक RPM पे चल ला है उससे कम speed पर चलाने के लिए अगर मोटर को हमको उस base speed यानि मानक स्पीड से कम speed पर सको control करके चलाना है तो इसके लिए हम लोग amateur control method का प्रयोग करते हैं ठीक है यानि कह सकते हैं की रेटेड या बेश स्पीड से कम गती पर मोटर को चलाने में चलाने के लिए के लिए armature control method का प्रयोग करते हैं ठीक है इसका प्रयोग करते हैं सही है आई होप यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगा चलो अच्छा आगे देखते हैं की कहानी क्या है तो को में चीज जानते हैं कि जो हमारा supply voltage होता है इसको यादख लाना रखे रहोगे तभी आगे कहानी समझ पाओगे कि जो हमारा supply voltage होता है यानि जो मोटर को हम सप्लाई ठीक है यही होता है ठीक है तो अगर हम लिखना चाहें भी बराबर कोई एन बराबर क्या होता है ठीक है तो एन बराबर हमारा हो जायगा अचा ई जो यहाप प्लस आई रहने देता है थी जब नहांस से ई भी पर हमारा होता है B-I-A-R-A यह सई होता है इन दोनों को याद रखे रहना ठीक है ठीक है ठीक है न चलो इतनी कहानी होगे और एक हम एक चीज और जानते हैं कि जो E-B-N होता है नि जो हमारी स्पीड होती है, रपीम होती है वो बैक-N-A-P के समान पाती है और फ्लक्स के यह जो फिल्ड का फ्लक्स होता है उसके विद करमानु पाती ही होता है तो इसको लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं तो साइसको हम लिख सकते हैं ये बी के जग सर भी माइनस आई ए आरे अपान फाई अब जो दोनों स्पीड कंट्रोल पढ़ेंगे फ्लक्स और आर्मेचर इसी फॉर्मले पर रखकर तुलना करके हम लोग पढ़ेंगे ठीक है तो देखो आर्मेचर कंट्रोल मतलब हमको क्या करना पढ़ेगा आर्मेचर का गला पकड़ना पढ़ेगा ठीक है किसका गला पकड़ेंगे आर्मेचर गला पकड़ेंगे फिल्ड कुछ छूना भी नहीं है तो देखो अगर डाइग्राम बनाया तो क्या करना पढ़ेगा हमको तो करना कुछ नहीं बस यहीं करना पढ़ेगा क्योंकि संट मोटर को कंट् supply voltage है यहाँ पर हमारा e भी निकल ला है यह हमारा ra है और यहाँ ते हम लोगे क्या लगा देते हैं variable प्रत्रोड लगा देते हैं इसको rsh कहते हैं ठीक है यहाँ से i धारा निकल लगा यह यहाँ इसमें धारा i ss चली जाएगी और यहां पर यहां पर जो आएगी हमारी आई यह आएगी इतने कहानी यह हो गई चलो अब देखो क्या करते हैं अगर हम आर्मेचर में परिवर्टी प्त्रोड लगा के जो register करा स्रेडे में जुड़ा है हो गया तो जैसे जैसे अर्मेचर पत्रत्रवद का मान बढ़ाईंगे यानि र 이inky का मान बढ़ाईंगे तो ऊवर्लाल जो इसका Θrhác जब विभव पात जादा होने के बाद और आगे मैनus कम हो जाती है ठीक है तो प्लस लगा होता है तो जादा होने पर जादा हो जाता हैं कि armature control से control से speed कम होती है क्या होती है speed कम होती है इसको note करके लिख लेना ठीक हमेसा speed क्या होती है कम होती है सब्सक्राइब है कि इसको या रखना हमेशा speed कम होती है इसमें एक तवाल और पूछता है और वह इंपॉर्टेंट क्या है कि इसका कि इसमें constant torque तथा variable पावर प्राप्त होता है ठीक है यानि जो torque होता है वो constant होता है और जो power होता है वो क्या होता है variable यह परिवर्टी होता है ठीक है तो अर्मेशा control समझ में आ गया कि आर्मेशा ने प्रत्रोश कमाण बढ़ाओगे तो voltage drop बढ़ेगा हमारा क्या हो जाएगा overall speed क्या हो जाएगी कम हो जाएगी ठीक है तो यह हमारी कहानी थी किसकी सरी यह हमारी इसको यूइन दूसरी बात आती हमारी साच्च,ayed field अन्रक क्टोल पर क्या होता है, तो सिर्फ फिल्ड कंत्रॉल मेथर ने एक चीज होता है, दूसरा पॉइंट है दूसरा टैप फिल्ड कंट्रोल मैथड ठीक है, चलो अब दूक्रोल कंट्रोमेथड क्या होता है तो इसको याद ख़ना है इसमें तो कोछिंद पूछे जाते हैं इसलिए बताया जा रहा है, इंपॉटेंट टॉपिक है तो देखो, इसमें क्या होता है रेटेड स्पीड या बेस स्पीड से अधिक गती पर मोटर को चलाने के लिए के लिए फिल्ड कंट्रोल या फिल्ड कंट्रोल या फिल्ड कंट्रोल भी बोलते हैं फिल्ड कंट्रोल मैथड का प्रियोग करते हैं यहां पर भी वही छी लिखेंगे कि तुमको साफ साफ दिख रहा होगा यहां पर एब बटे 5 हैं यानि किसी तरह अगर हम लिए फिल्ड फ्लक्स के मानको कम कर देदे, तो हमारी स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ाएगी, यही होगा न, फिल्ड फ्लक्स के मान को कम कर दें, तो हमारी स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ी जाएगी, क्योंकि एक तो घटा रहा था, तो दूसरा बढ़ाना भी चाहिए, तो दोकि यह बढ़ेगा क्या थे, उसलिए डाइग्राम देखो, फिर वही शंट बनाएंगे, क यह है, अब दिखो, अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, यह प्रत्रो जोल दिए, यहाँ पर क्या लगा दिए, यहाँ पर क्या लगा दिए, यह रियेबल प्रत्रो लगा दिए, ठीक है, अच्छा, यह हमारा क्या है, यहाँ पर एबी है, यहाँ पर यह आर ए है, यहाँ त इह तो आए पर सिफिर वरता है ऐ धारा बढ़ने फ्लक्स बढ़ता है तो यह बताओ इसमें प्रत्रेष्च जोड़ हैं संट में यह आले से चहय अगर संट में बाहिया प्रत्रिष्च जोड़ घोंग तो महारा ओवरॉल क्या हो जाएगा प्रत्रेष्च कमान बढ़ी आए और प्रत्रोत कमान बढ़ेगा तो इस शंट कमान क्या हो जाएगा यानि जो शंट वाला करेंट उसका मान घड़ी जाएगा और जब शंट वाला प्रत्रोत कमान धारा कमान घटेगा यानि धारा कमान घटेगा तो फ्लक्स कमान क्या हो जाएगा कम हो जाएगा यानि कह सकते ह हम कि फिल्डवा良ए को लिख रहे है आये फिल fp issh लिखते ना यह इसको issh लिखते है। issh कम करके हम चाहें तो flux कमान कम कर सकते हैं और कि अगरमवान कम होगा तो स्पीड क्या होजागी हमारी बढ़ Words I की झाफ ऊर्जदे शली क्या करते हैं हमारा अन्म सका देता है ठीक है यानि क्या नोट्स निकला यहां से दो पांट कि सर कि फ्लक्स कंट्रोल कि फ्लक्स कंट्रोल कि से स्पीड में व्रिद्धी लिखते हैं ना व्रिद्धी होती है ठीक है अगला इसमे इसमे लिख लिख लिटी टड़ा हो जा रहा है देख लो इसमे वेरिएबल टॉर्क एनी परिवर्थी टार्क तथा कॉंस्टेंट पावर प्राप्थ होता है ठीक है इस चीज को याद लखना है बहुत इंपॉस्टेंट है तो यह हमारे दो चीज क्या हो गए क्लियर हो गए ठीक है इसको चाहो दोखो यह हमारा यह उसके टाइप है यह सारी कहानी दीवी है ठीक है किसी वीडियो में क्या करेंगे डिसी स्रीज मुटर को भी कवर कर लेंगे ठीक है तो इस चीज को याद आखना इसको भूलना मत और वह वह एक चीज़ और भूलना है कि सेशन को लाइक शेर और और चैनल को भी करना है ठीक है चलो अब एक इंपोर्टेंट और लास्ट हमारा क्या है सर वार्ड लियोनार्ड अच्छा यह इन तुनों का प्रोक्यों क्यों अब करना स्रीज में नहीं करते हैं ठीक है तो तीसरा हमारा क्या है सर वार्ड लियोनार्ड मैथवर्वर्वर्वर्वर्वर अंए में थाडूहरी सांंटिस्ट के नाम पे था इतलिए इसको ऐसा बोला दिया वन्ली न्री С lawyer सांटिस्ट है ठीक है उन्हें यह बयान है कि ठीद ही थी हाला कि कम परियोग होता है नगर इंडरेस्ट्राम में वह जगाँ परियोग करता है क्योंकि इसका एक फादा है कि इसे वाइड स्पीड कन्ट्रोल होती हूँ, इससे पहले सब्सक्राइब क्या पूश्टा तू सर इससे इससे वाइड रेंज की स्पीड कंट्रोल कंट्रोल होती है अर्थात अर्थात बेस स्पीड से या दखना बेस स्पीड से कम तथा जैदा दोनो स्पीड प्राप्ट की जा सकती है प्राप्ट की जा सकती है इसलिए बोलते हैं कि ये वाइट जेंज का स्पीड कंट्रोल देता है क्योंकि ये खासियत होती है इसमें ठीक है अब भी कर सकता है और बीलो भी कर सकता है इसलिए इसका हम लोग प्रियोग करते हैं सही है चलो इसमें क्या होता सबसे खात पास इसका यह पूछता कि इसमें क्या होता है नोट करके तो सर इसमें तीन मसीन का प्रियोग होता है जिससे यह क्या हो जाता है जिससे सर इस सिस्टम जिससे यह विधी लिदिते हैं यह विधी कोस्टली हो जाती है यानि महंगी हो जाती है कोस्टली दूसरा बलकी हो जाती है यानि भारी हो जाती है और तीसरा क्या हो जाएगी लॉस भी तो ज़्यादा होगा ठीक है तीन खामिया इसमें होने लगती है सही है देखो अब वो तीन मसीन कौन कौन से है क्योंकि कोशन प कौन से हैं तो सर पहला है थ्री फेज इंडक्शन मोटर मोटर दूसरा डीसी जनरेटर ठीक है डीसी जनरेटर तीसरा किसको कांट्रोल करना है शंट मोटर को न तो क्या लगाएंगे डीसी शंट मोटर सर यह तीन होते हैं ठीक है जो अचली काम कैसे करता है इसका डियाग्राम देखें छोटा सा बना देते हैं सर यह हमारा आर वाई भी है यह हमारी मोटर बना देते हैं एक मोटर हमारा जो क्या है तीन फेज का है इसको सप्लाई देते हैं पहला यहां तो उठा के यह देते हैं फिर दूसरा उठाके यह देते हैं, फिर दीसरा उठाके यह देते हैं, करते क्या हैं, इसका जो साफ्ट निकलता है, इसका जो साफ्ट निकलता है, कपलर द्वारा क्या कर देते हैं, एक DC जनेटर से सेट कर देते हैं, DC जनेटर से कपल कर देते हैं, ठीक है, अब यहां से जो जो सप्लाई निकलता है यहां से जो सप्लाई निकलेगा डिसी सप्लाई निकलेगा डिसी सप्लाई इसको क्या कर देते हैं हम लोग एक जो फिल्ड वांडिंग होती है हमारी मोटर की मोटर की फिल्ड वांडिंग होंगी न जिसको क्या बोलते हैं हम लोग और एक हमारी क्या ह होती है और मेचर होती है ठीक है आर मेचर होती आघर अधिकि और इसके स्पीट पर मोटर की स्पीट कं ज्यादा करें तो मारे ऑगे कम Cliff huis कुंध यूदे और जब ऊवbeiter कम ज़्यादा होगा तो supply voltage जो output में दे रहा है वो भी कम होगा होगा कि नहीं सर्फ कम ज़्यादा होगा अज जब यह कम ज़्यादा होगा तो यह हम लोग excitation लगाए हैं जो excitation हो रहा है जो हमारी फिल्ड वाइंडिंग है decision motor की वो भी इसी voltage से excited हो रही है excited मतलब उतेजित हो रही है तो यह भी क्या होगा उतेजन भी क्या हो जाएगी कम ज़्यादा होगी क्योंकि इसका supply terminal जो output है वो भी कम ज़्यादा हो रहा है क्योंकि यह DC generator से जुड़ा हुआ है और इसकी जो RPM में यह भी कम ज़्यादा हो रही ह कि इसकी कम ज़्यादा होने से यह कम ज़्यादा होगा यह कम ज़्यादा होने से इसकी फिल्ड रांडिंग का जो excitation है वो कम ज़्यादा होगा और जब excitation कम ज़्यादा होगा तो decision motor की speed भी क्या होगी कम ज़्यादा होगी ठीक है यानि स्पीड कम और ज्यादा यह सबसे इंपोर्टेंट है कम और ज्यादा दोनों हो सकती है ठीक है कम और ज्यादा दोनों हो सकती इस कंट्रोल से इसलिए इसको बोलते हैं कि इसको क्या बोलते हैं वाइड ज्यादा कर सकते हो और चाहो तो कम भी कर सकते हो ठीक है यह कहानी इसकी यह चलो ति यह हमारी वार्ड लिन्ट मेथर्ड थी इस से ज्यादा कुछ नहीं पूछता है चलो एक चीज और ग्राफ जब बनाते हैं जब बनाते हैं तो एक चीज देखते हैं हमारा यह जो जाएगा टॉर्क और पावर यहां पर हमारी होती है क्या सर बेस इस्पीड होती ह इसको बोलते हैं base speed यह क्या है low speed यह इधर क्या होती है low speed और इधर क्या होती है high speed ठीक है high speed तो इसके लिए कौन सा विडी परियोग किये थे आर्मेचर कंट्रोल मेथड परियोग किये थे और इधर ठीक है तो हम आपको बता आये थे कि आूब मेचर कंट्रोल मेथड होता है तो हुमारा परिवर्ती होता है तो कुछ इस तरीके से ग्राफ बन के सामने आता है ठीक है तो यह जो अक्ष्य बनता है वो टॉर्क पाउर का होता है यह वाला जो अक्ष्य होता है हमारी स्पीड का होता है अब चाहिए तो हमारी एक पहली विदी थी यह हमारी दूसरी विदी थी जो तीसरी विदी होती है हमारी इन टीनों के रेंज के अंदर अ इसलिए बोलते हैं कि तब ते बेस्ट है मगर यह क्या है यही तब का जहाम भर जाता है ठीक है तो आई अब वाड लिनौड भी समझ में आ गया होगा तो अगर वागू यह चैप्टर समझ में आ यानि यह टॉपिक समझ में तो सेथन को लाइक कर दो और चैन पर पहली बार ह को तो सब्सक्राइब पर ठीक है में तब तक लिए थैंक यू बड़ी मच और आल दी बड़ी बेस्ट